2023 में चैट जीपीटी और मोदी जी के अलावा एक चीज़ जो ट्रेंडिंग है वो है coding. तो coding अगर आप बिल्कुल फ्रेशर है और ज़ीरो नॉलेज है coding का, किस तरीके से आप शुरू कर सकते हैं coding को 2023 में, वो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। इस टॉपिक का डिस्कशन शुरू होने से पहले अगर आप मेरे वीडियो को पहली बार कंज्यूम कर रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेशनल और नॉलेजेबल वीडियोस इस चैनल पर आपको मिलती है। तो गाइस वीडियो शुरू करते हैं कि किस तरीके से coding को शुरू करें हम अगर हम 2023 में स्टार्ट कर रहे हैं तो। अब coding को शुरू करने से पहले आपको बेसिक्स ऑफ programming समझना पड़ेगा। ये जो कॉन्सेप्ट्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं रोड मैप, ये चीज़ें आपको हर programming लैंग्वेज में काम आएगी। कॉन्सेप्ट्स जैसे वेरिएबल्स हो गए, ऑपरेटर्स हो गए, लूप्स हो गए, if else condition हो गया, बेसिक लॉजिकल प्रोग्राम्स हो गए जैसे फैक्टोरियल कैसे फाइंड करते हैं, नंबर इवन है कि ऑड है, ऐसे बेसिक लॉजिकल प्रोग्राम से भी आपने शुरू किया ना तो आपका कॉन्सेप्ट जो है programming से रिलेटेड वो क्लियर हो जाएगा। और इसमें एक और चीज़ आती है डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम्स। एक होता है बेटर प्रोग्रामर और एक होता है बेस्ट प्रोग्रामर। तो आपको अगर बेटर प्रोग्रामर रहना है, ये बेसिक चीज़ें आप सीख कर coding को स्टॉप कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको बेस्ट प्रोग्रामर बनना है तो डेटा स्ट्रक्चर और एल्गोरिदम्स का नॉलेज होना भी ज़रूरी है। तो ये जो बेसिक चीज़ें हैं इससे आपको शुरू करना होगा। अब ये सीखने के लिए आपके पास चॉइसेस अवेलेबल है कि आपको किस programming लैंग्वेज से स्टार्ट करना है। मेरा जो रिकमेंडेशन हर कोडर के लिए रहता है वो रहता है सी programming. ये programming mother of all languages कहलाई जाती है। इस ज़माने में भी सी programming ही ऐसी programming है जहाँ से आप बेसिक को स्टार्ट करके एडवांस लेवल अचीव कर सकते हैं। इस programming लैंग्वेज में आपको बेसिक्स क्रैप करने के लिए बहुत ईजी हो जाता है। तो मेरा रिकमेंडेशन यही रहता है कि सी programming से ही स्टार्ट करिए, उसमें ये बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर लीजिए, ठीक है। अब इसके बाद आपके पास बहुत बेस्ट ऑप्शंस अवेलेबल है। अगर आप सब चीज़ में मास्टर करेंगे तो आप कुछ भी नहीं अचीव कर पाएंगे। तो आपको है ना एक एरिया ऑफ इंटरेस्ट चूज़ करना पड़ेगा। अब आपके पास जो ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं वो है website development, mobile app development, A I M L, backend development and game development. तो ये जो एरियाज ऑफ इंटरेस्ट है इसमें से आपको कोई भी एक चूज़ करना है, ठीक है। अब आपने बेसिक्स क्लियर कर लिया है सी से, तो आपको चीज़ें समझने में बहुत ईजी हो जाएगा इन सब में, ठीक है। अब जैसे वेबसाइट आपने चूज़ किया, ठीक है, वेबसाइट आपको बनाना पसंद है तो आपने वेबसाइट डेवलपमेंट एक फील्ड अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट को चूज़ किया है। अब ये जो फील्ड है ना, इस फील्ड में आपको जावास्क्रिप्ट भी सीखना पड़ेगा। वेब फ्रेमवर्क्स अभी मोस्ट पॉपुलर डिमांड में है, जैसे Angular framework, React framework, Node JS. तो इन सब चीज़ों में ना आपको कहीं ना कहीं लॉजिक का प्रॉब्लम आएगा, जो आपने बेसिक्स में क्लियर किया है ना वो चीज़ें आपको इसमें हेल्प करेंगी, ठीक है। तो वेबसाइट डेवलपमेंट वेबसाइट डेवलपमेंट आज के ज़माने में बहुत पॉपुलर है, तो इसमें सैलरी का कोई इशू है नहीं। अगर आप फ्रीलांसिंग भी शुरू करना चाहते हैं ना, तो बहुत ईजीली आपको इसमें प्रोजेक्ट्स अवेलेबल है, ठीक है। एक होता है वेबसाइट डेवलपमेंट, उसके बाद आता है मोबाइल ऐप डेवलपमेंट। अब मोबाइल ऐप डेवलपमेंट के लिए आपको ऑप्शंस है, जैसे एक होता है Flutter, जिसमें आप एक ही programming लैंग्वेज में पूरा ऐप बना दीजिए। एक होता है कॉटलिन, जिसमें आप सिर्फ एंड्रॉयड ऐप क्रिएट कर सकते हैं। एक होता है स्विफ्ट यूआई, जिसकी मदद से आप आज के लेटेस्ट आईफोन जो चलते हैं उसके ऐप्स क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। उसकी डिमांड आज के ज़माने में बहुत हाई है। पर मेरा रिकमेंडेशन एक है कि Flutter अगर हम सीख लेते हैं ना, तो हमको एंड्रॉयड और आईओएस दोनों के ऐप्स क्रिएट करने मिल जाते हैं। चॉइस है, इसमें आपको एक चूज़ करना है। तो जैसे Flutter चूज़ कर रहे हैं या फिर सिर्फ एंड्रॉयड ऐप्स बनाना आपको सीखना है तो वो चूज़ कर सकते हैं, या फिर आईफोन ऐप्स के लिए, ठीक है। तो ये हो गया मोबाइल ऐप डेवलपमेंट। अब वेबसाइट डेवलपमेंट और मोबाइल ऐप डेवलपमेंट आप दोनों भी सीख सकते हैं। ऐसा आ, मतलब ऐसा कंपल्शन नहीं है कि बस एक ही एरिया चूज़ करके हम आगे बढ़ जाएं, पर एक चीज़ में अगर मास्टर कर लिए, फिर अगर दूसरा अटेम्प्ट करते हैं दूसरी चीज़ सीखने का, तो रिजल्ट्स बेटर होते हैं और आपके ग्रोथ में भी वो हेल्प करेगा, ठीक है। उसके बाद आता है ए I am L. अब जो बूम चल रहा है ए I am L का, जैसे बहुत सारे ए आई टूल्स अभी लॉन्च हुए हैं, चैट जी पी टी, गूगल का बार्ड हो गया, ऐसी बहुत सारी चीज़ें अभी ए आई फील्ड में चल रही है, तो आप वो भी फील्ड चूज़ कर सकते हैं। उस केस में आपको सीखना होगा Python programming लैंग्वेज, ठीक है। उसमें क्या होता है, बहुत सारी ए I am L की लाइब्रेरीज अवेलेबल है और बहुत इजीली आप उसके लिए बहुत सारे रिसोर्सेज अवेलेबल है, तो आप उसमें ग्रो कर सकते हैं इजीली, ठीक है। तो ए I am L एक फील्ड हो गया। उसके बाद आता है बैक एंड डेवलपमेंट। अब जो बैक एंड डेवलपमेंट है वो है जावा programming लैंग्वेज। इसमें आपको जावा से रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स, उसमें स्प्रिंग एम वी सी, ऐसे बहुत सारे फ्रेमवर्क्स हैं वो आपको सीखने पड़ते हैं, जिसमें आप ए पी आईज क्रिएट करते हैं जो तो बैक एंड में हेल्प करेंगे आपको। जैसे वेबसाइट एक फ्रंट एंड डेवलपमेंट हो गया, और जो उसमें जो ए पी आईज आएगी, फॉर एग्जांपल जैसे आप फेसबुक यूज़ करते हैं, ठीक है, फेसबुक में आप पोस्ट फ़ोटोज़ और फ़ोटोज़ पोस्ट करते हैं, राइट। तो स्टेटस आप पोस्ट करते हैं, फ़ोटोज़ पोस्ट करते हैं, ठीक है। वो पोस्ट करके जहाँ पे जाता है, पीछे कोई तो एक डेटाबेस रहता है जिसमें वो डेटा कलेक्ट होके आगे चीज़ें होती है, ठीक है। तो वो जो डेटा है वो कैसे हैंडल होगा वो आप बैक एंड डेवलपमेंट में काम करते हैं। वो किसी को दिखाई नहीं देता, पर वो चीज़ होती है बैक एंड में, ठीक है। उसके बाद आता है गेम डेवलपमेंट। अब गेम डेवलपमेंट के लिए आपको थ्री डी सॉफ्टवेयर्स में कमांड लाना पड़ता है। उसमें जैसे यूनिटी एक बहुत पॉपुलर है, जिसमें सी शार्प programming लैंग्वेज की मदद से आप बहुत सारे गेम्स क्रिएट कर सकते हैं और वो गेम्स आप डायरेक्टली डिप्लॉय कर सकते हैं एंड्रॉयड फ़ोन, आईफोन्स और वेब में। ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं उसमें, वो यूज़ करके आप अपना गेम का करियर चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे वैसे ही अभी एक ब्लेंडर आ गया है जिसमें आप थ्री डी कैरेक्टर्स वगैरह क्रिएट कर सकते हैं। अनरियल इंजन बहुत पॉपुलर चल रहा है अभी फ्रेमवर्क। बहुत सारे लोग अटेम्प्ट करते हैं कि सी प्लस प्लस हो जाए, जावा हो जाए, पाइथन भी हो जाए, उसके बाद में सी शार्प, ऐसे बहुत सारी programming लैंग्वेजेस आप चूज़ कर लेंगे, राइट। पर उसका मतलब यूज़फुलनेस उतना नहीं है अगर आपको एरिया ऑफ इंटरेस्ट नहीं पता है। अगर आपको वेबसाइट से रिलेटेड इंटरेस्ट है तो वहाँ सी प्लस प्लस काम नहीं आने वाला, वहाँ पे आपको जो जावा स्क्रिप्ट है वो काम आएगी, उसके रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स, उसमें जो जो फीचर्स है वो यूज़ करते आने चाहिए आपको, ठीक है। जैसे ऑब्जेक्ट्स, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming का बेसिक आपको पता रहा तो वो यूज़ करके आप जावा स्क्रिप्ट के भी बहुत सारी चीज़ें समझ सकते हैं, राइट। पर उतना डेप्थ नॉलेज नहीं लगता है जितना सी प्लस प्लस का इनबिल्ट आपको लगेगा, ठीक है। वैसे ही जावा है तो जावा आपको अगर बैक एंड डेवलपमेंट में इंटरेस्ट है तो आप जावा सीखिए, वहाँ पे आपको वो काम आएगा। अगर आपको मोबाइल ऐप डेवलपमेंट सीखना है तो आप Flutter सीखिए या फिर कॉटलिन सीखिए या फिर आई स्विफ्ट यू आई सीखिए, तो आपको उस चीज़, उस फील्ड में आपको इंटरेस्ट ज़्यादा लगेगा और आप बहुत अच्छे से उसमें ग्रो कर पाएंगे। अब ये चीज़ें तो आपको पता चल गई कि मुझे सीखना क्या है, ठीक है। जैसे बेसिक्स हो गया, एरिया ऑफ इंटरेस्ट हो गया, अब आता है रिसोर्सेज कि कहाँ से सीखे और कैसे सीखे। तो यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप सब कुछ फ्री में सीख सकते हैं। coding से रिलेटेड मटेरियल बहुत सारा अवेलेबल है, देखकर सीख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। अगर आपको ये अप्रोच पसंद नहीं आता है और अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई लाइव आपको सामने ट्रेनिंग दे, आपको लाइव ऑनलाइन ट्रेनिंग दी जाए coding क्लास की, तो Codzify डॉट कॉम में हम बहुत सारे पैकेजेस हमारे अवेलेबल है जिसमें आपको मैं खुद एरिया ऑफ इंटरेस्ट के बेसिस पे चीज़ें आपको सिखाता हूँ और बहुत सारे मेंटर्स हमारे यहाँ अवेलेबल है जो आपको डिफरेंट डिफरेंट एरिया एरियाज़ में आपको हेल्प कर सकते हैं। अगर आप 800 टू 900 रुपीज़ पर मंथ अगर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं तो आपको ये चीज़ बहुत हेल्प करेगी इस क्लास में। तो Codzify डॉट कॉम की ऑनलाइन coding क्लासेस आप सर्च करके अपनी सीट बुक कर सकते हैं और क्लास शुरू कर सकते हैं। अगर इतना बजट है आपका कि आप लाइव ट्रेनिंग ले सकते हैं तो I would be it would be great, वो बहुत सही रहेगा क्योंकि डायरेक्ट आपको एक प्रैक्टिकल पाथ मिल जाए, प्रैक्टिकल लर्निंग पाथ मिल जाता है, प्लस गाइडेंस प्लस सपोर्ट भी हो जाता है, तो वो चीज़ बहुत हेल्प करती है। और उतना बजट अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते तो फिर आप यूट्यूब का यूज़ करके फ्री में चीज़ें ट्राई और एरर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है रोड मैप coding सीखने का 2023 में। I hope कि आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा कि किस तरीके से आपको अप्रोच करना है चीज़ों को सीखने के लिए। अभी जो टाइम चल रहा है ना, अभी कंपटीशन बहुत बढ़ चुका है, इस टाइम पे अगर आप बहुत सारी चीज़ें, सभी चीज़ें एक साथ सीखने लगे तो कुछ नहीं होने वाला और उसका कुछ रिज़ल्ट मिलने नहीं वाला है। लेकिन अगर आप एक चीज़ में मास्टर करके उसमें ही ग्रो करने लगते हैं, उसके ही प्रोजेक्ट्स डेवलप करके अपना एक पोर्टफोलियो क्रिएट करके होस्टिंगर जैसे प्लेटफॉर्म्स या फिर एंड्रॉयड प्ले स्टोर ऐसी चीज़ों, ऐसे स्टोर्स पे अपना पोर्टफोलियो आप कुछ पब्लिश कर सकते हैं तो वो ज़्यादा हेल्पफुल और आपको ग्रोथ देगा। तो चीज़ों को अच्छे से समझिए, बेसिक पहले क्लियर कीजिए, उसके बाद में आप नेक्स्ट स्टेप लीजिए कौन सा एरिया आपको पसंद आता है, उसके बाद चीज़ें आती है रिसोर्सेज की। एरिया ऑफ इंटरेस्ट सिलेक्ट करके रिसोर्सेज, फिर रिसोर्सेज में आपको पता है कि यूट्यूब और एक हमारा एक क्लास है, वो आप चूज़ करके आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर वीडियो में कुछ हेल्प मिला होगा और क्लैरिटी अगर आई होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं, बहुत सारी प्लेलिस्ट और वीडियोस आपको कोडिंग से रिलेटेड इसी चैनल पर मिल जाते हैं, तो ज़रूर देखें। सो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching, see you in the next episode.